Hi everyone, welcome back to Colourful Threadz. तो आज लेके आई हूँ आपके लिए ये पूरा टेबल कवर। टेबल कवर का part 1 मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखा है, जिसमें मैंने इसके पैचेस को बनाना आपको बता दिया है। आज के वीडियो में मैं आपको इसका बॉर्डर बनाना बताऊंगी और आप देख सकते हैं कि बॉर्डर भी इसका कितना ज़्यादा खूबसूरत है और कितना यूनिक लुक दे रहा है इसे। अगर आपने इसका part 1 नहीं देखा है तो लिंक उसका description box plus comment section में है, आप वहां से जाके इसका part 1 देख सकते हैं। बहुत ही प्यारा और खूबसूरत सा टेबल कवर है ये, तो इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और अगर आपके पास बची हुई ऊन भी है तो भी इसे आप इजीली बना सकते हैं। तो चलिए फिर आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। आप में से बहुत से लोगों ने अभी तक वीडियो को मीन्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर लें और आने वाले बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं जो भी वीडियोस अपलोड करूं उसकी notification आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फिर स्टार्ट कर लेते हैं आज का अपना ये वीडियो, वीडियो का part 2।
मैंने जितने भी पैटर्न मुझे जोड़ने थे उतने मैंने पूरे जोड़ लिए हैं, दो, चार और छः। और अब मैं यहाँ पे ये वाला पैटर्न जोड़ते हुए एंड पे आ गई हूँ। सबसे लास्ट वाला पैटर्न मैंने यही जोड़ा है और इसके कॉर्नर पे ही हूँ। तो इसके कॉर्नर पे अब यहाँ पे तीन चेन जहाँ बनी हुई है तो थर्ड नंबर वाली चेन पे अपने वर्क को ऐड कर देना है और एक राउंड आपको और पूरे में सेम वाइट कलर से ही बना के रेडी करना है। तो तीन चेन से यहीं से स्टार्ट करेंगे, एक और दो, तो तीन डबल क्रोशिया यहाँ पे बना लेनी है। ब्लॉक्स ही फिल करने हैं इसमें, चारों तरफ आपको ब्लॉक्स फिल करने हैं। और इसमें जो कॉर्नर बना है तीन डबल क्रोशिया, तीन चेन और तीन डबल क्रोशिया का चार कॉर्नर है। एक ये कॉर्नर है, एक ये कॉर्नर है, एक ये है और लास्ट में इधर वाला कॉर्नर है। ओके, तो चारों कॉर्नर का जो वर्क है वो सेम ही रहेगा, उसमें कोई चेंज नहीं होगा। तीन डबल क्रोशिया बन गई, एक चेन, फिर से तीन डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन, एक चेन, नेक्स्ट ब्लॉक में तीन डबल क्रोशिया, एक, दो और तीन। सेम प्रोसेस को रिपीट करेंगे। और यहाँ पे देखिएगा ये ब्लॉक बने हुए हैं one two three four five six seven. अब ये कॉर्नर का ब्लॉक है तो यहाँ, यहाँ पे पहले बना लीजिए, फिर मैं बताती हूँ कि ये जो कॉर्नर के दोनों ब्लॉक है इसमें क्या करना है।
तीन तीन डबल क्रोशिया बनाते हुए, तीन डबल क्रोशिया एक चेन बनाते हुए, अब देखिए ये कॉर्नर का ब्लॉक है। ओके, तो इसमें भी आपको तीन डबल क्रोशिया ही बनानी है। फर्स्ट वाले में एक, दो और तीन, फिर से एक चेन, और ये जो नेक्स्ट वन है इसमें भी तीन डबल क्रोशिया, एक, दो और तीन। ओके, इस तरह से बन के रेडी हुआ। सेम आगे भी रिपीट करेंगे ऐसे ही, तीन तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, तीन डबल क्रोशिया एक चेन बनाते हुए जितने भी ब्लॉक्स इसमें बने हुए हैं एक साइड के, इन सबको हमें ऐसे ही फिल कर लेना है। ये वाले भी सारे ब्लॉक्स बना लेंगे और कॉर्नर पे आ जाएंगे। तो ये देखिए पूरे में ऐसे ही ब्लॉक पैटर्न बना लिया है और अब कॉर्नर सेम वैसे ही बनाना है, तीन डबल क्रोशिया, तीन चेन और तीन डबल क्रोशिया। तो कॉर्नर में चेंज नहीं होगा, कॉर्नर सेम ही रहेगा। तीन डबल क्रोशिया, तीन चेन और तीन डबल क्रोशिया से कॉर्नर बनेगा। तीन डबल क्रोशिया, तीन चेन और सेम ही स्पेस पे तीन डबल क्रोशिया। तो पूरे राउंड को आपको फ्रेंड्स ऐसे ही ओवर करना है इस कलर से, वाइट कलर से, और इसके बाद वाला राउंड आप दूसरे कलर से बनाएंगे। तो पूरा ये जो बन के रेडी हो रहा है पूरे में आपको ऐसे ही ब्लॉक्स बनाने हैं। ब्लॉक्स बना के पूरा इस साइड भी बना लेना है, इस साइड भी बना लेना है और इस साइड भी। कॉर्नर चारों तरफ सेम ही रहना है। वर्क को उसके बाद यहाँ वाला जो कॉर्नर है लास्ट कॉर्नर बना के थर्ड नंबर वाली चेन पे ऐड कर देना है। उसके बाद किसी भी एक ब्लॉक में आप दूसरे धागे को ऐड कर लें, जैसे कि मैंने इसके बाद यहाँ पे धागे को ऐड करना बताया है, सेम वैसे ही आपको किसी भी एक ब्लॉक में दूसरे धागे को ऐड करना है। इनमें से कोई भी कलर का धागा आप ऐड कर सकते हैं और फिर से ब्लॉक फिल करने का एक और राउंड बना के रेडी करना है। तो व्हाइट कलर से एक राउंड बनेगा और उसके बाद दूसरे कलर से एक राउंड बना के इसमें रेडी करना है। पूरा राउंड जब आप बना लेंगे तो वर्क को ऐड कर देना है, धागे को कट कर लेना है और फिर दूसरा धागा ऐड करना है इस वाले ब्लॉक में। गांठ लगा के ऐड कर लें, तीन चेन से वर्क को स्टार्ट कर लें। तो मैं दो राउंड इसमें बना के रेडी कर लेती हूँ, फिर आपको बताती हूँ कि इसमें क्या करना है। दूसरे राउंड में भी कॉर्नर सेम ही रहेगा, कॉर्नर में कोई चेंज नहीं होगा। ये देखिए कॉर्नर नीचे से ऐसे ही बनता चला आ रहा है। तो चार कॉर्नर हैं अब, तो चारों कॉर्नर में ऐसे ही बना के रेडी सेम पैटर्न को रिपीट करके सेम वैसे ही दो राउंड बना लिए हैं, एक वाइट कलर से बनाया है और दूसरा पिंक कलर से बनाया है।
यहाँ मैंने
और अब आपको इसमें आ, सेम ऐसे ही बनाना है जैसे आपने नीचे अपनी इस वाले design में बनाया है जी, नीचे से उठा के। तो हर दो राउंड के बाद आपने आ, कलर को भी इसमें चेंज किया है, प्लस इसमें आ, एक कलर से सिंपल राउंड बनाया है और दूसरे कलर से आ, उसे उठाने वाले राउंड को बनाया है। तो यहाँ मैंने एक कलर से सिंपल राउंड बना लिया है पिंक कलर से।
एक, दो, तीन डबल क्रोशा बनाएंगे एज अ डबल क्रोशा, एक एज अ चेन बनाएंगे। और अब यहीं से नीचे से उठाने वाला राउंड स्टार्ट करेंगे जैसे अभी तक बना रहे थे। तो एक डबल क्रोशा बनाई, इस ब्लॉक के जस्ट नीचे वाली ये जो वाइट वाला, वाइट वाली डबल क्रोशा बनी हुई है उसमें बीच वाले को नीचे से उठाएंगे, दो बार धागे को ग्रैब करेंगे, सॉरी ट्रिपल क्रोशा बनानी है और चार बार में इसे ओवर करेंगे, एक, दो, तीन, चार और एक और डबल क्रोशा यहाँ से बना लेंगे। अगेन एक चेन नेक्स्ट वाले ब्लॉक में डालेंगे, एक डबल क्रोशा, दो बार धागे को ग्रैब करेंगे, ब्लॉक के जस्ट नीचे वाली जो डबल क्रोशा वाला पार्ट है इसमें इस तरह से डालेंगे और यहाँ पे इसे दो, तीन, चार, चार बार में ओवर कर लिया और एक डबल क्रोशा। तो सेम प्रोसेस को ही आपको रिपीट करना है फ्रेंड्स, और दो कलर से आपको सेम पैटर्न को बनाना है। जैसे मैंने यहाँ पिंक बनाया है और रानी बनाया है, बन, ये भी चौकोर ही बना हुआ है, तो सेम ऐसे ही आपको इसमें भी बनाना है। कॉर्नर कॉर्नर के जैसे ही बनेगा। इसके बाद इस कलर के बाद कलर को चेंज करेंगे, एक राउंड सिंपल बनेगा सिर्फ डबल क्रोशा वाला। उसके बाद जब दूसरे कलर से बनाएंगे तो फिर से उठा के राउंड बनाएंगे और एंड में आपको दो राउंड वाइट कलर से प्लेन बना लेते हैं, जिसमें कहीं भी कुछ भी नहीं उठाना है। जैसे यहाँ पे बनाया है प्लेन राउंड, वैसे बना लेने हैं और ये पूरा बॉर्डर बन जाएगा। फिर उसके बाद एक लास्ट राउंड और बनेगा। अगर आप चौड़ा बनाना चाहते हैं तो आप तीन कलर या चार कलर से भी ये उठाने वाला राउंड बना सकते हैं। जितने भी कलर से बनाना चाहें उतने कलर से बना लें। और उसके बाद फिर जब लास्ट राउंड बनेगा तब लास्ट मीन्स जब सारे कलर से आप उठाने वाला राउंड बना लें तो वाइट कलर से दो राउंड सिंपल बनाने होंगे बिना कहीं बीच में से उठाए हुए। तो मैं इसमें सारे राउंड्स बना लेती हूँ, फिर आपको बताती हूँ कि इसके जो सबसे लास्ट वाला राउंड है फाइनल राउंड वो कैसे बनेगा। कलर को दो बार मैं चेंज करूँगी और दो बार चेंज करके लास्ट में जो दो राउंड बनेगा वो सिर्फ वाइट कलर से प्लेन राउंड बनाऊंगी बिना उठाए हुए। तो मैं बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ तो आपको क्लियर हो जाएगा कि कैसे बनाना है। ये मैंने पूरा बना के बॉर्डर बना के रेडी कर लिया है और मैंने इसमें आ, एक आ, दो तीन चार पाँच छः सात आठ टोटल आठ सात राउंड बने हुए हैं इसमें बॉर्डर के। और अब मैं इसमें सिंपल सिर्फ एक रो और बनाने वाली हूँ लास्ट में, और उसके बाद ये आपका पूरा table cover बनके कंप्लीट हो जाएगा। और बॉर्डर बनने के बाद आप खुद देख सकते हैं इसका लुक कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। तो यहाँ पे आपको कॉर्नर पे धागे को ऐड करना है, जिस कलर से भी आप इसमें बनाना चाहते हैं उस कलर का धागा यहाँ पे ऐड कर लेंगे। और अब चेन को ऐड करने के बाद यहाँ पे बना लेंगे एक दो, दो चेन बनाएंगे और अब इसमें बना लेंगे टोटल पांच हाफ डबल क्रोशिया, एक दो तीन, चार, दो चेन को मिला के दो चेन बनाई है, चार हाफ डबल क्रोशिया बनाई है, टोटल पाँच हो गई हैं। और ये जो तीन डबल क्रोशिया बनी हुई है, इन तीनों में एक एक हाफ डबल क्रोशिया बनानी है। एक, दो, तीन। एक हाफ डबल क्रोशिया आपको चेन वाले स्पेस ब्लॉक में बनानी है। फिर से तीन हाफ डबल क्रोशिया, एक एक हाफ डबल क्रोशिया तीनों डबल क्रोशिया में बनानी है। तो तीन हाफ डबल, तीन डबल क्रोशिया और एक चेन बना हुआ है पूरे में, तो उसमें आपको सब में एक एक हाफ डबल क्रोशिया बना के रेडी करनी है। जो डबल क्रोशिया है उसके ऊपर भी और जो चेन स्पेस है इसमें भी एक हाफ डबल क्रोशिया बना लेनी है। सेम प्रोसेस को ही कंटिन्यू करके चारों तरफ हमें ऐसे ही इसमें ओवर करना है। पूरा इसको रो ऐसे ही बनाएंगे। पूरी रो बनाने के बाद अगेन जब इस वाली स्पेस पे आ जाएंगे तो या इसके अंदर हमें पांच हाफ डबल क्रोशिया बना के रेडी करनी है, जैसे हमने इस वाले स्पेस पे बनाई है। ओके, और इसके बाद कंटिन्यू करके और इसके बाद कंटिन्यू करके हमें दूसरे साइड पे आना है। अगेन पूरे में वैसे ही बनाना है और तीसरे कॉर्नर में भी पांच हाफ डबल क्रोशिया, पांच हाफ डबल क्रोशिया अगर आपको ज़्यादा लग रही है तो आप चार हाफ डबल क्रोशिया भी कर सकते हैं। तो मैं इसको पूरा राउंड बना लेती हूँ, फिर आपको इसको फाइनल लुक इसका दिखाती हूँ कि ये कैसा दिख रहा है।
तो इस तरह से पूरा टेबल कवर बन के रेडी है। आई होप आपको मेरा ये एफर्ट पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मैं मिलूंगी आपसे इसी तरह के कुछ नए और आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you and have a nice day.